जय भीम साथियों, मेरा नाम सुमित चौहान है और आप देख रहे हैं The Shudra. इस वीडियो में हम बात करेंगे प्रमोशन में आरक्षण पर Akhilesh Yadav के U-Turn की। कैसे परंपरागत रूप से प्रमोशन में दलितों को मिलने वाले आरक्षण की कड़ी विरोधी रही समाजवादी पार्टी ने अपने रुख में बदलाव किया और इसके क्या सियासी मायने हैं। 19 दिसंबर 2012 का वो दिन था जब केंद्रीय राज्य मंत्री नारायण सामी लोकसभा में प्रमोशन में दलितों के लिए आरक्षण मिलने वाले बिल को पेश कर रहे थे। उन्होंने जैसे ही बिल की कॉपी अपने हाथ में ली, समाजवादी सांसद यशवीर सिंह भागते हुए उनके पास गए, उनसे छीना झपटी की और उनके हाथ से जो प्रमोशन में आरक्षण बिल की कॉपी थी उसको ले लिया और उसे फाड़ डाला। उसके बाद मुलायम सिंह यादव खुद अपने सांसदों के साथ इस बिल का कड़ा विरोध करते नजर आए और संसद परिसर में उन्होंने इसके लिए विरोध प्रदर्शन किया। एक तरह से समाजवादी पार्टी सड़क से संसद तक प्रमोशन में आरक्षण विधेयक का कड़ा विरोध करती रही और वो हमेशा ये कहते रहे कि वो इस बिल के पक्ष में नहीं है। लेकिन अब अचानक ऐसा क्या हो गया, क्यों प्रमोशन में आरक्षण बिल के पक्ष में उतर आए हैं Akhilesh Yadav और क्यों उन्होंने इतना बड़ा एक बयान दिया है कि यदि उनकी पार्टी सत्ता में आती है तो वो खुद दलितों को प्रमोशन में आरक्षण की गारंटी देंगे, यानी वो प्रमोशन में आरक्षण बिल को विधानसभा में पास करेंगे और संसद में भी उसके लिए वो समर्थन देंगे। तो एक बहुत बड़ा सियासी बदलाव है उनके रुख में। दरअसल आरक्षण बचाओ समिति के सदस्य देश भर में नेताओं से मिलकर प्रमोशन में दलितों को आरक्षण के लिए सहमति और समर्थन मांग रहे हैं। इसी सिलसिले में सोमवार को समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष Akhilesh Yadav से अवधेश वर्मा और उनकी टीम ने मुलाकात की। इस दौरान उन्होंने समर्थन मांगा कि आप जो हैं प्रमोशन में मिलने वाले आरक्षण को समर्थन दीजिए, लेकिन Akhilesh Yadav ने बड़े ही हैरान कर देने वाले ढंग से इसका पुरजोर समर्थन किया और ये तक कह दिया कि यदि उनकी पार्टी सत्ता में आती है तो वो खुद दलितों को प्रमोशन में आरक्षण की गारंटी देंगे। यूपी की सत्ता में रहते हुए मुलायम सिंह यादव प्रमोशन में दलितों को मिलने वाले आरक्षण का हमेशा विरोध करते रहे। यही रास्ता उनके बेटे Akhilesh Yadav ने भी अपनाया। आपको याद होगा कि मायावती, बहन कुमारी मायावती जब यूपी की मुख्यमंत्री थी तो उन्होंने दलितों को प्रमोशन में आरक्षण का बिल पास किया और उन्होंने दलितों को प्रमोशन में भी आरक्षण दिया। इस, इसके विरोध में बहुत सारे लोग इलाहाबाद हाई कोर्ट पहुंचे और इलाहाबाद हाई कोर्ट ने इस फैसले को, इस बिल को रद्द कर दिया। लेकिन उसके बावजूद मायावती जो हैं वो दलितों को प्रमोशन में आरक्षण देती रही और करीब दो लाख लोगों को इसका फ़ायदा हुआ, यानी उनको जो प्रमोशन मिलना चाहिए था समय पे वो नहीं मिल रहा था, लेकिन ये बिल लागू होने के बाद यूपी में करीब दो लाख दलितों को, अधिकारियों को, अफसरों को, कर्मचारियों को प्रमोशन में आरक्षण मिल गया, वो यानी प्रमोट हो गए। लेकिन इसके जवाब में जब Akhilesh Yadav यूपी की सत्ता में आए दो हज़ार बारह में, जब वो पूर्ण बहुमत की सरकार के साथ यूपी के मुख्यमंत्री बने, तो उन्होंने मायावती के इस फैसले को पलट दिया और जो आरक्षण पहले से मिलता आ रहा था, मायावती के शासन में जो निर्णय लिया गया था उसके हिसाब से जो दलितों को आरक्षण मिलता आ रहा था उसका रास्ता बंद कर दिया। और Akhilesh Yadav यही नहीं रुके, जिन दो लाख कर्मचारियों को, अफसरों को प्रमोशन में आरक्षण का लाभ मिला हुआ था उसे भी Akhilesh Yadav ने कैंसिल कर दिया और रिवर्ट Reservation लागू किया, यानी उनकी प्रमोशन जो हुई थी उसको डिमोशन कर दिया गया और उन्हें एक सीनियर पद से जिस पद पर वो पहले थे उस पर ला दिया गया। तो इतना कड़ा विरोध जो है समाजवादी पार्टी की तरफ से होता रहा है प्रमोशन में आरक्षण के बिल का। संसद में बिल की कॉपी पाड़ी और यूपी में तो Akhilesh Yadav ने खुल, खुद जो है मायावती के शासन के दौरान आए हुए आदेश को ही पलट कर रख दिया और लोगों को रिवर्ट Reservation यानी उनकी डिमोशन कर दिया। लेकिन अब Akhilesh Yadav कह रहे हैं कि यदि उनकी पार्टी सत्ता में आती है तो वो दोबारा से Reservation देंगे। जिन लोगों को दो लाख कर्मचारियों को उनके फैसले की वजह से प्रमोशन में मिला हुआ आरक्षण वापस ले लिया गया था, अब वो दोबारा यदि उनकी सत्ता आती है तो वो फिर से उन लोगों को प्रमोशन करेंगे। तो Akhilesh Yadav ने एक बड़ा एक बयान दिया है और इस स्टैंड में उनका जो रुख था उसमें एक बड़ा बदलाव देखने को मिल रहा है। Akhilesh Yadav ने वादा किया कि यदि उनकी सरकार बनती है तो पहले ही मीटिंग में वो ये फैसला करेंगे कि जो दलित हैं उनको प्रमोशन में आरक्षण का लाभ मिले। और Akhilesh Yadav यही नहीं रुके, वो उन्होंने एक कदम और आगे बढ़ा दिया और उन्होंने ये तक कह दिया कि जो ओबीसी कम्युनिटी है, जो पिछड़े वर्ग के अफसर और कर्मचारी है, वो उन्हें भी प्रमोशन में आरक्षण का लाभ देंगे। तो Akhilesh Yadav ने एक साथ एस सी, एस टी और जो ओबीसी कम्युनिटी है उसको अपने पाले में करने की कोशिश की है कि यदि वो हमारी सरकार आती है तो हम आपको दोबारा सम्मान देंगे, आपको आपका जो Reservation हमने छीन लिया था वो अब वापस मिलेगा और साथ ही ओबीसी कम्युनिटी को भी प्रमोशन में आरक्षण का लाभ मिलेगा। लेकिन Akhilesh Yadav के रुख में ये बदलाव अचानक नहीं आया। उन्होंने जानबूझकर बाकायदा एक रणनीति के तहत ये फैसला लिया है कि अब आगे से समाजवादी पार्टी प्रमोशन में आरक्षण का विरोध नहीं करेगी। दरअसल हुआ यूँ कि यूपी में दलितों के बिना, ओबीसी के बिना अब सरकार बनाना एक तरीके से नामुमकिन हो चुका है, बहुत ही मुश्किल हो गया है। और जो पिछले विधानसभा चुनाव के नतीजे थे और जो लोकसभा चुनाव में समाजवादी पार्टी और बीएसपी गठबंधन की बुरी हार हुई, उसके बाद इनका गठबंधन खत्म हो गया। और Akhilesh Yadav को दरअसल लगता है कि यदि उन्हें यूपी की सत्ता पर फिर से काबिज होना है तो उसके लिए दलितों को अपने पक्ष में करना होगा। जो दलित वोट बैंक मायावती के साथ मजबूती से खड़ा दिखाई देता है, Akhilesh Yadav उसमें एक तरीके से सेंध लगाने की कोशिश में है कि किसी तरह से वो लोग इनके साथ आ जाएं, क्योंकि यूपी में करीब पिचासी सीटें ऐसी हैं जो एससी एसटी के लिए आरक्षित हैं। ये आरक्षित सीटें हैं और करीब तेईस फीसदी दलित मतदाता हैं जो बहुत निर्णायक भूमिका निभाते हैं, किसी को भी हरा सकते हैं, किसी की भी सरकार बना सकते हैं और पिचासी सीटें बहुत ज़्यादा मायने रखती हैं। यूपी के अगर सियासी जातीय समीकरण को हम देखें तो एक तरीके से मोटा मोटा समझ में ये आता है कि सवर्ण जो लोग हैं, जो चुनिंदा जातियां हैं, वो हर हाल में वो बीजेपी और कांग्रेस के पास ही रहती हैं और बहुत ही कम लोग उनका वोट जो इधर उधर होता है वो बीजेपी और कांग्रेस के प्रति ही उनका झुकाव रहता है। जबकि यादवों का एक तरीके से परंपरागत पार्टी समाजवादी बन गई है और वो उनका प्रतिनिधित्व करती है और ज़्यादा लोग यादव कम्युनिटी के समाजवादी पार्टी को ही अपनी पार्टी मानते हैं। उसी तरह से जो जाटव हैं, जाटव वोट बैंक है यूपी का, वो मायावती के प्रति उनका झुकाव है और मायावती की जो बीएसपी पार्टी है उसका एक कोर वोट बैंक माना जाता है जाटव। लेकिन इन सब के बीच में जो गैर जाटव वोट बैंक है और जो गैर यादव वोट बैंक है उस पर काफ़ी कुछ निर्भर करता है कि वो सरकार को बनाने और बिगाड़ने की भूमिका में अब, क्योंकि एक तरीके से किंग मेकर की तरह से वो वोट बैंक बन गया है। इसी के तहत यूपी में जो योगी सरकार है, जो बीजेपी है, उनकी रणनीति भी यही रही है कि किसी तरह से जो गैर जाटव वोट है और जो गैर यादव वोट बैंक है उसको अपनी तरफ लिया जाए। बार बार ये प्रचार किया गया यूपी में कि आरक्षण का फ़ायदा सिर्फ यादवों को हुआ, ओबीसी जो आरक्षण है उसको सिर्फ यादवों को नौकरियां मिली, उनका फ़ायदा हुआ, सारे थानेदार यादव बन गए, इस तरह के दुष्प्रचार हुए। और एक तरीके से जो एस सी एस टी आरक्षण है उसके बारे में भी कहा गया कि जाटवों को, शेड्यूल कास्ट की कुछ चुनिंदा जातियों को ही सबसे ज़्यादा फ़ायदा हुआ है, जबकि बाकी जातियों को इसका फ़ायदा नहीं हुआ। तो आपने देखा होगा पिछले दिनों योगी सरकार ने जो है इन जो रिजर्व कैटेगरी हैं, जो प्रमोशन माफ़ कीजिएगा, जो आरक्षण उनको मिला हुआ है उसमें कैट, सब कैटेगरी उन्होंने डाल दी थी, यानी जातिवार आरक्षण देने की उन्होंने बात की थी कि यादवों को मान लीजिए दस परसेंट या आरक्षण दिया जाएगा तो बाकी का और दूसरी जातियों को मिलेगा, तो वो कोटा विद इन कोटा फिक्स कर रहे थे, जातिवार कोटा फिक्स कर रहे थे और उन लोगों को ये कह रहे थे कि देखिए आरक्षण का फ़ायदा सिर्फ चुनिंदा जातियों को मिला है, आपको आपका हक मिलना चाहिए और बीजेपी आपके हक के लिए बात करती है। तो वो एक तरीके से उन्हें लुभाने की कोशिश कर रहे थे, जिसे बाद में कोर्ट ने उस पर फटकार लगाई और उसको गैर संवैधानिक घोषित किया कि आप इस तरह से नहीं कर सकते क्योंकि ये संवैधानिक प्रक्रिया नहीं है, आप नहीं बना सकते, संसद कानून बना सकती है, आप इस तरह के कानून नहीं बना सकते हैं। तो वो एक हार हुई योगी सरकार की। लेकिन यूपी में अब जो पॉलिटिक्स है वो काफ़ी हद तक गैर यादव और गैर जाटव जातियों के इर्द गिर्द घूम रही है और तमाम पार्टियां इस तरह से कोशिश में हैं कि इन जातियों को अपनी तरफ किया जाए जिससे वो जीत की ओर जा सके, क्योंकि मुस्लिम समुदाय भी बटा हुआ है। यूपी में कांग्रेस है, समाजवादी पार्टी है, बहुजन समाजवादी पार्टी है, अभी आज़ाद समाज पार्टी का भी गठन हुआ है और तो इस तरह से मुस्लिम वोट बैंक भी बटा हुआ है कि वो किस तरफ जाए। तो कुछ लोगों का झुकाव किसी पार्टी की तरफ है और कुछ लोगों का झुकाव बाकी पार्टियों की ओर है। तो इन सब को अलावा बचे सवर्ण और गैर जाटव और गैर यादव जातियाँ। तो कोशिश बीजेपी की ये है कि इनको किसी तरह से अपने पक्ष में किया जाए। तो Akhilesh Yadav भी इसी रणनीति से शायद वो प्रेरणा ले रहे हैं और उनको लगता है कि उनके पास यादव एक कोर वोट बैंक है, उसके अलावा मुस्लिम वोटर्स को किसी तरह से अपने पक्ष में किया जाए, उनको लुभाया जाए और साथ ही जो गैर जाटव जो दलित जातियां हैं, अन्य जो दलित जातियां हैं, उनको भी लुभाकर अपनी तरफ किया जाए, जिससे यूपी की पिचासी फीसदी सीट जहां जो दलितों के लिए आरक्षित हैं वहां पर वो एक अच्छा नंबर गेन कर सके, अच्छे ज़्यादा सीटें जीत सके और फिर आने वाले चुनाव में विधानसभा के वो एक बढ़त बनाएं और फिर सरकार बनाने की स्थिति में हो। तो ये एक बेसिकली सत्ता को हासिल करने की एक रणनीति के तहत हम Akhilesh Yadav के स्टैंड में परिवर्तन हम देख रहे हैं, क्योंकि इस तरह के तमाम हमने फैसले देखे अखिलेश सरकार में या फिर मुलायम सिंह यादव की सरकार में, जो बहुजनों के हितों से जुड़े हुए थे, लेकिन उसके बावजूद उनका स्टैंड जो है वो अलग था। क्योंकि आप देखिए कि जब मायावती ने प्रमोशन में आरक्षण का बिल यूपी में लागू किया, दो लाख लोगों को फ़ायदा मिला, तो Akhilesh Yadav ने सत्ता में आते ही रिवर्ट कर दिया और उनको डिमोशन कर दिया। जो पदोन्नति हासिल कर चुके थे उन लोगों को भी पीछे कर दिया Akhilesh Yadav ने। तो ये एक बड़ा फैसला था। संसद में बिल की कॉपी फाड़ दी और मायावती ने जो अलग अलग ज़िलों के नाम बदले थे, माता रमाबाई के नाम पर, ज्योतिबा फुले के नाम पर, डॉक्टर अंबेडकर के नाम पर और अन्य महापुरुष महानायिकाओं के नाम पर जो कुछ शहरों के ज़िलों के नाम बदले थे, तो Akhilesh Yadav ने सत्ता में आते ही उनको रीनेम कर दिया और दोबारा उनके नाम अलग रखे गए। तो इस तरह से हम देखते हैं कि जो इस तरह के फैसले होते हैं बहुजनों से जुड़े हुए, उसमें समाजवादी पार्टी ने एक तरीके से बैरियर का काम किया और उसको पलटने का अपनी सत्ता के दौरान उन्होंने फैसले लिए। तो इसका एक मुख्य वजह ये थी कि समाजवादी पार्टी को शायद ये लगता है, अलग अलग लोग इस तरह की समाजशास्त्री जो हैं उसका उनका ये मानना भी रहा है कि दरअसल Akhilesh Yadav और समाजवादी पार्टी ने शायद ये हमेशा से उनका ये सोचना रहा है कि क्योंकि उनके पास यादव वोट बैंक है, एक स्ट्रॉन्ग वोट बैंक है, इसके अलावा वो सवर्णों को भी अपने पक्ष में हमेशा से रखना चाहते हैं। आप आपने देखिए कि Akhilesh Yadav के दौरान जितने भी पद सरकारी पद होते हैं, ट्रस्ट होते हैं, उनके अध्यक्ष जो हैं वो सवर्ण जातियों के लोगों को ज़्यादा बनाया गया और बाद में फिर वो पार्टी छोड़कर दूसरी बीजेपी या कांग्रेस में चले गए, अन्य पार्टियों में चले गए। तो Akhilesh Yadav और मुलायम सिंह यादव जो है एक तरीके से सवर्णों को नाखुश नहीं रखना चाहते, क्योंकि जो अयोध्या में जो गोलीकांड हुआ था मुलायम सिंह यादव की सरकार के दौरान जो गोलियां चली थी, उसके बाद एक तरीके से समाजवादी पार्टी को एंटी हिंदू पार्टी की तरह पेश किया गया और प्रचार हुआ। तो किसी तरह से उन्होंने अपने आप को हिंदू हितैषी दिखाने, सॉफ्ट हिंदुत्व जिसको हम कह सकते हैं, सॉफ्ट हिंदुत्व पार्टी बनने की एक तरीके से उन्होंने कोशिश की और उसका एक बड़ा हिस्सा था कि सवर्णों को लुभाया जाए और सवर्णों को लुभाने के लिए बहुजनों से जुड़े हुए फैसले जो उनके फ़ायदे के फैसले होते हैं उसमें रुकावट करोगे तो उनको फ़ायदा होगा। शायद इसी थियरी पर समाजवादी पार्टी लंबे समय तक काम करती रही, लेकिन असल में हुआ क्या, समाजवादी पार्टी को नुकसान हुआ क्योंकि सवर्ण तो नहीं डिगे, वो अपने वोट बैंक जिस पार्टी को वो वोट देते हैं उस उन्होंने उसी को वोट दिया। बीजेपी को विधानसभा चुनाव में भी और दोनों लोकसभा चुनाव में भी उन्होंने वोट किया, उन्हीं तरफ उनका झुकाव था।
और जो नेताओं को, जो जिन लोगों को समाजवादी पार्टी ने लाभ पहुंचाया, वो लोग भी पार्टी छोड़कर जो हैं वो फिर बीजेपी में चले गए, दूसरी पार्टियों में चले गए। और इसकी वजह से जो इनके एक अच्छी वोट बैंक होने वाली जातियाँ थी उनमें भी एक तरीके से निराशा हुई, वो दुखी हुई और वो लोग भी इनसे धीरे धीरे अलग होते चले गए। और मुजफ्फरनगर दंगे के बाद में तो मुसलमानों के दिल में भी समाजवादी पार्टी की तरफ जो है एक आशंका सी उभरी। तो इस तरह से उनको नुकसान हुआ और शायद अब उन्हें इस बात का अंदाज़ा हो गया है कि यदि उन्हें सत्ता में रहना है तो उन्हें बहुजनों से जुड़े हुए फैसलों पर रुख बदलना होगा, बहुजनों से जुड़े हुए हितों के जो मुद्दे हैं उस पर उन्होंने संजीदगी से विचार करना होगा, क्योंकि इनके बिना सरकार बनाना मुश्किल हो गया है। और यूपी में मायावती बहुत कड़ी चुनौती देती हैं सभी पार्टियों को, जहां तक दलितों से जुड़े हुए मसले हैं या जो उनकी राजनीति है, दलित राजनीति में मायावती सबसे बड़ा चेहरा है यूपी में। तो उनके मुकाबले यदि उनको अपनी अपने आप को एक स्ट्रॉन्ग लीडर की, अपोजिशन लीडर की तरह पेश करना है तो उनको, उनके लिए ज़रूरी हो जाता है कि वो बहुजनों से जुड़े हुए मुद्दों पर वो फैसला लें जिससे बहुजन समाज में नाराज़गी ना हो। तो ये एक तरीके से सियासी आ, उनके दिमाग का, उनकी रणनीति का U-Turn है। उन्होंने उनकी राजनीति में एक बड़ा U-Turn माना जा रहा है इसे। लेकिन इसको देखना ये बड़ा दिलचस्प होगा कि क्या इन सब फैसलों से हम इनके पुराने जो इनके काम हैं, समाजवादी पार्टी सरकार में जो काम बहुजन विरोधी हुए हैं, जो उनके फैसले बदले गए तो थे, गए थे, क्या उनको भुला दिया जाए, क्या उनको भुलाकर एक नई राजनीति में और इनको इनके कहने पर जो है वो यकीन किया जाए, और कितने लोग यकीन करते हैं, ये भी एक बड़ा सवाल है। इसका जो नतीजा है वो तो चुनाव में ही देखने को मिलेगा कि कितने लोगों ने Akhilesh Yadav की बात पर भरोसा किया या फिर उनसे जो है हिसाब किताब अपना उन्होंने पूरा किया। तो ये बड़ा इंटरेस्टिंग होगा जिसको हम चुनाव के दौरान ही देखेंगे। लेकिन ये फ़िलहाल भारतीय राजनीति में एक बड़ा फेरबदल माना जा रहा है। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें और हमारे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। यदि आप इस वीडियो को फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारा फेसबुक पेज भी ज़रूर लाइक करें। इसके अलावा हम इंस्टाग्राम और ट्विटर पर भी काफ़ी एक्टिव हैं, आप वहाँ भी हम लोगों को फॉलो कर सकते हैं। मेरा नाम सुमित चौहान है और कैमरे के पीछे मेरी सहयोगी अजरा परवीन मुझे इस वीडियो को बनाने में मदद कर रही हैं। जय भीम, जय भारत।